This is Asad Ali watching Apna Ghar dot PK आज हमारे पास मौजूद है five Kanal farm house and we are standing at Gulberg Greens Islamabad. Basement ground और फर्स्ट फ्लोर की एकोमोडेशन इस घर में देखने को मिलेगी। घर की डिज़ाइनिंग के हवाले से, लेआउट प्लान के हवाले से अगर बात करूँ तो ये घर स्ट्रेट लाइन डिज़ाइन के अंदर फॉल कर रहा है। और अगर लेआउट के हवाले से बात करूँ कि काफ़ी हद तक इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो कि प्रैक्टिकल हैं, आ, लेकिन कुछ फ्लॉज भी हैं। मैं आगे चल के आप लोगों को पूरा टूर जिस तरह हमेशा like always we will do an honest fair and impartial review of the house. पहले हम करेंगे इस घर के एक्सटीरियर पार्ट का टूर, फिर हम चलेंगे इस घर के इंटीरियर में। This is the main entrance of the house. Right side पे हमारे पास लॉन स्पेस है, लेफ्ट साइड पे हमारे पास पाथवे है towards the car parking. Basement के साथ हमारे पास पार्किंग देखने को मिल रही है। अच्छा, हमारे पास यहाँ पे एम्बिएंट लाइट्स चारों तरफ इसमें यहाँ पे आपको नज़र आएंगी। बाउंड्री वॉल्स हैं। एक चीज़ का जो मुझे ड्रॉबैक लगा, यहाँ पे गार्ड रूम नहीं है। तो किसी भी फार्म हाउस में गार्ड रूम होना एक मस्त थिंग है। आ, ये वो चीज़ है जो कि अगर हम डील करते हैं इस फार्म हाउस की, अगर आप में से कोई हमसे परचेज़ करते हैं तो हम ये वाल ये वाली चीज़ें बाद में भी डिस्कस करके ये चीज़ें तामीर भी हो सकती हैं। एनीवेज़, काफ़ी बड़ा, काफ़ी ह्यूज आपको ये एक लॉन देखने को मिलेगा, क्योंकि ब्रांड न्यू घर है तो लॉन अभी इसका आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मेंटेन हो रहा है और इसका ग्रास वगैरह भी ग्रो होना अभी बाकी है और इसको मेंटेन करना भी बाकी है। घर का फसाड देखें तो जिस तरह मैंने आपको बताया बिल्कुल प्लेन और सिंपल स्ट्रेट लाइन डिज़ाइन के अंदर इस घर का फसाड आपको देखने को मिलेगा, जिसका मतलब ये है कि घर के बाहर हमारे पास रॉक वॉल देखने को आ, मिल रहा है और उसके साथ जो है कुछ जगहों पे वेदर शीट का टच है। फिर राइट साइड पे पाथ वे हमारा टुवर्ड्स द बेसमेंट और यहीं से हमारे पास जो है वो पार्किंग स्पेस भी है। थ्री बेडरूम्स हमारे पास इस घर में ग्राउंड फ्लोर पे हैं, थ्री बेडरूम्स इस घर के फर्स्ट फ्लोर पे हैं और टू बेडरूम्स हमारे पास बेसमेंट में देखने को मिलेंगे। Along with that drawing room, dining और जो नॉर्मल रूटीन की चीज़ें होती हैं वो तो यहाँ पे मौजूद ही हैं। अच्छा, मैंने आपको बताया कि वीडियो के स्टार्ट में हम लोग किस चीज़ का करेंगे। पहले एक्सटीरियर का टूर हम लोग करेंगे। फ्रंट साइड के एक्सटीरियर इस वक्त हम लोगों ने देख लिया, कुछ जो ड्रॉबैक्स थे मैंने आपको बताया। अंडरग्राउंड वाटर टैंक हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। फिर इसके साथ हमारे पास जो साइड पे जो बाउंड्री वॉल्स हैं उसमें हमारे पास कुछ एम्बिएंट लाइट्स हैं, पिलर्स वगैरह बीच में दिए गए हैं, जिसका मतलब ये है कि मजबूत रहेगा। हमारे पास काफ़ी सारे अंडरग्राउंड सीवरेज के पॉइंट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो बैक साइड यहाँ से हमारे पास रास्ता है, तो हम इसको साइलेंट स्किप करके जल्दी से आगे जाते हैं और बैक साइड देखते हैं। अच्छा जी, तो अभी हम यहाँ से घर की बैक साइड भी आ गए हैं। हमारे पास काफ़ी सारी जो है वो सिटिंग स्पेस है, लॉन है जो कि अभी मैनेज होना बाकी, बिकॉज ये घर अभी बिल्कुल फ्रेशली तामीर हुआ है तो ये चीज़ें भी इसकी मेंटेन होना रहती हैं। और मेरे हिसाब से अगर कोई यहाँ पे किचन गार्डन भी कर लें आप, अगर यहाँ पे स्विमिंग पूल भी एक छोटा सा बना लें, एक मुझ भी अगर हो तो मैं तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे करूँ। एक स्पेस है, इसको यूटिलाइज बेहतर तरीके से करना चाहिए। This is the back side of the farm house हमारे पास ऊपर एक अदर टेरिस है सिटिंग स्पेस है फैमिली की, जो कि एक प्रॉपर सर्कुलर शेप के अंदर आपको देखने को मिल रही है। और इसी तरह इसके नीचे ग्राउंड फ्लोर पे हमारे पास यहाँ पे लिविंग रूम है। अच्छा फिर यहाँ से हमारे पास सिटिंग स्पेस ये वाली भी काफ़ी हद तक है, जो कि बेडरूम से एक्सेसिबल है। और बाकी हमारे पास ये वाली स्पेस है। तो मैं अगर हूँ तो इसकी बैक साइड को, जो कि अभी तक इस घर में चीज़ें होना बाकी हैं, एक साइड को हम थोड़ा सा लॉन्ड्री के लिए दे दें, थोड़ी सी हम सिटिंग स्पेस ले लें, थोड़ा सा हम किचन गार्डन कर लें, और अगर आप लोग कैटल फ़ार्मिंग भी करना चाहें तो यहाँ पे वो भी हो सकती है। So this was the back side of the farm house और अभी हम यहाँ से चलेंगे टुवर्ड्स द एग्जैक्ट इंटीरियर तो अभी इंटीरियर का जो है वो टूर स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं इस फार्म हाउस के इंटीरियर का टूर लेकिन उससे पहले एक चीज़ जो कि मुझसे स्किप हुई है आ, वो है लेफ़्ट साइड में हमारे पास पाथवे जो कि बेसमेंट की तरफ़ आपको लेके जाता है। This is the right side of the farm house left side में हम लोग ऑलरेडी जो है वो विजिट कर चुके हैं और इस फार्म हाउस की बैक साइड भी हम लोग देख चुके हैं। फाइव कनाल का फार्म हाउस है nine thousand one hundred square feet इसका कवर्ड एरिया है। So this is the pathway driveway आप यहाँ पे गाड़ियाँ पार्क कर सकते हैं। एक आधी गाड़ी ऑलरेडी यहाँ पे इनकी पार्कड है। ग्राउंड सॉरी बेसमेंट ग्राउंड और फ़र्स्ट फ्लोर आपको एकोमोडेशन यहाँ से बेहतर तरीके से अंडरस्टैंडेबल है। अच्छा मुझे इसका जो फ्रंट साइड है फार्म हाउस की अगेन जिस तरह बैक साइड है, अभी ये मैनेज हो रहा है, ये डेवलप हो रहा है, हो सकता है गार्ड रूम भी इसका अभी बाद में बने। तो थोड़ी सी ना एक ऐसा लग रहा है कि वीरानियत है, सुनसानियत है, थोड़ा सा मिर्च मसाला कम है, ठीक है। यहाँ पे कुछ आपके आउटडोर फर्नीचर पड़ा होता, ज़रा ग्रास बेहतर तरीके से मैनेज होता, फिर इसके साथ कुछ यहाँ पे रोप लाइट्स नीचे पड़ी होती तो ज़रा एक इसमें तड़का लग जाता है। तो अभी हम यहाँ से चलते हैं towards the inside inside भी इस घर का काफ़ी सिंपल डिसेंट लेकिन सॉलिड ये घर सॉलिड आपको देखने को मिलेगा, किसी जगह भी सीपेज वगैरह आपको इसमें नज़र नहीं आएगा। तो स्टार्ट करते हैं इसका इंटीरियर का टूर हम लोग स्टार्ट करते हैं इस घर के इंटीरियर का टूर शाम भी होगी है ज़रा। हम लोग एक्सटीरियर का टूर थोड़ा शाम से पहले करते हैं। शाम में थंबनेल वगैरह के फुटेजेस और इसके अलावा जो ड्रोन शॉट्स होते हैं वो लेके फिर हम मगरिब के बाद शुरू करते हैं इंटीरियर का टूर सो लेफ़्ट साइड पे हमारे पास कुछ स्पेस है प्लांटर्स के लिए, ठीक है? यहाँ पे अभी तक ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि आप कहेंगे, असद भाई, जो चीज़ आप कह रहे हैं वो यहाँ पे भी हुई नहीं है बिकॉज़ ये घर अभी बिल्कुल फ्रेशली कंस्ट्रक्शन इसकी हुई और इसकी फिनिशिंग में कुछ चीज़ें बाकी हैं। यहाँ पे प्लांटर्स के लिए स्पेस है। घर के अंदर हम आते हैं तो हमारे पास काफ़ी हुई ह्यूज साइज सॉलिड वुड का डोर देखने को मिल रहा है, काफ़ी तगड़ा लग रहा है, काफ़ी सॉलिड लग रहा है। बीच में टेम्पर्ड ग्लास है फ्रेम है हमारे पास। अंदर आ जाए तो डबल हार्टेड एंट्रेंस पॉइंट ऊपर स्काई वॉक देखने को मिल रहा है, सीधी ही सामने सीढ़ियाँ हैं। अच्छा सीढ़ियों के हवाले से जो लेआउट प्लान है मतलब सामने अच्छी लगती हैं, लेकिन अगर बहुत ही ज़्यादा कोई लविश लेवल की हो सीढ़ियाँ, ये सिंपल है एलिगेंट है, लेकिन इस पर आप लोगों ने बताना है कि सामने होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए एंट्रेंस पे। बेसमेंट का रास्ता, फर्स्ट फ्लोर का रास्ता, ठीक है। अब हम घर का टूर स्टार्ट करेंगे जी क्लॉकवाइज। हम यहाँ से शुरू करेंगे और बैक साइड से होते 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 फिर यहाँ से हम वापस आएंगे और फिर हम यहाँ से बेसमेंट में जाएंगे या फर्स्ट फ्लोर पे, वो उस वक्त हम लोग डिसाइड करेंगे। तो हम अभी घर के अंदर जो है वो एंटर हो चुके हैं। तीन बेडरूम इसके ग्राउंड फ्लोर पे हैं, तीन इसके फर्स्ट फ्लोर पे हैं और दो बेडरूम इसके बेसमेंट में हैं। बेडरूम नंबर वन देख लेते हैं। यहाँ से लॉन का व्यू सामने बिल्कुल, क्योंकि विंडो हमारे पास देखने को मिल रही है। एक चीज़ जो कि मैं देख रहा हूँ यहाँ पे आजकल के दौर में एल्यूमिनियम विंडो दी हुई है, इट इज़ स्ट्रेंज. और वैसे तो ज़्यादातर यूपीवीसी विंडोज़ चल रही हैं आजकल। और इसको हम ओपन कर लेते हैं, ये जो कि ओपन नहीं हो रहा, I don't know, मैं इसका मैकेनिज्म नहीं समझ पा रहा, ये क्या चक्कर है। विंडो यहाँ से होगी ओपन। हाँ देखिए जी, कैमरामैन साहब माशाल्लाह हमारे जीनियस हैं। तो यहाँ से बाहर हमारा लॉन का व्यू, ठीक है। सीलिंग, फॉल सीलिंग का वर्क बिल्कुल डिफरेंट, बिल्कुल डिसेंट है, सिंपल सा है। One two three four door cupboard और बिल्कुल बेसिक लेवल का वॉशरूम हमारे पास यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो, ये घर एक ऐसा घर है, बेसिक भी है, लेकिन इसका एक प्लस पॉइंट है बेसिक होने का। मैं अभी आपको आगे चल के बता दूँ। This is the bedroom number two, ठीक है। This is the bedroom number two. बिल्कुल सिंपल चीज़ें हैं, उसी तरह का वॉशरूम, उसी तरह के जो है वो कबर्ड्स हैं, इनको हल्का से दिखा दें, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि एक्सप्लेन की जाए। अब एक चीज़ और मैं थोड़ी सी सोच रहा हूँ, आप लोगों ने बताना है, क्योंकि हम हर बार घर की वीडियो सिर्फ ये मकसद नहीं होता कि सेल करें, हम लोग आपस में डिस्कशन भी करते हैं, आप लोग ऑडियंस है, आप लोग भी ऑब्जर्व करते हैं। अब हमारे पास दो बेडरूम्स की जगह, अब ये वाली स्पेस बिल्कुल मेरे ख्याल से यूटिलाइज नहीं हो पा रही। सामने डीबी भी ऐसी ओपन है, तो ये भी ज़रा इस पर कवर होना चाहिए था। ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, हाईलाइट करने का मकसद किसी भी घर को डिग्रेड करना नहीं होता। जो लोग अपना घर बना रहे हैं उनके लिए होता है कि वो इस चीज़ को मद्देनज़र रखें, मिस्टेक्स ना करें। अगेन हमारे पास यहाँ पे डीबी है, जब ये घर फर्निश होगा तो यहाँ पे मैं अगर हूँ तो एक पोर्ट्रेट लगा दूँ। यहाँ पे काफ़ी सारी विंडोज़, बाहर का व्यू आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। किचन, ड्राइंग रूम और डाइनिंग की space. This is the master bedroom of the ground floor. ये फर्निश है, यहाँ पे सामान आपको पड़ा हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। सामने हमारे पास ये सामान इसमें इंक्लूडेड नहीं है because this is a non furnish farm house, तो सामान को हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। बिल्कुल सिंपल सा हमारे पास यहाँ पे मार्बल है और इसके साथ हमारे पास यहाँ पे सीलिंग फ़ैन और फॉल सीलिंग का वर्क। हाँ, ये वाला वॉशरूम और इसकी जो क्लोजेट की स्पेस है काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल ह्यूज स्पेस है हमारे पास, काफ़ी ज़्यादा जगह है कपड़े वगैरह स्टोर करने के लिए। फिर यहाँ पे आए थे तो ड्यूल वैनिटी भी हमारे पास देखने को मिल रही है और कंसील्ड कमोड है हमारे पास, एलईडी वाली जो है वो मिरर है, एक अदद हमारे पास शॉवर टब देखने को मिल रहा है, विंडो और ऊपर कंसील्ड हमारे पास शॉवर है। तो ये वाला वॉशरूम और इसकी जो क्लोजेट्स की जगह ये काफ़ी बेहतर है। फिर हम आ जाते हैं यहाँ से भी बाहर आपका रास्ता है टुवर्ड्स द टेरेस और अगर आप ये हटाएंगे साइड पे, इनको हम कर लेते हैं ओपन अगेन यहाँ से, तो आपका बाहर टेरेस का रास्ता हम यहाँ पे आ भी जाते हैं। बल्कि आ जाए जी कैमरामैन साहब, इसको ऊपर करना है। अच्छा जी, ये हमारा लिविंग रूम है, ठीक है। अंधेरा है तो शायद थोड़ा सा आप लोगों को कुछ चीज़ें समझने में इशू हो, तो ये बैक साइड से आपका लॉन का स्पेस, ठीक है। इस वक्त ऑब्वियसली अंधेरा हो गया तो शायद हम अंदर ही चले जाएँ, ज़्यादा बेहतर है। लेकिन मैंने आपको दिखाना था कि यहाँ से यहाँ से भी इसकी एक्सेस है और बाकी लिविंग रूम से और तमाम जगहों से इसकी एक्सेस है। तो हम यहाँ से पर्दे को साइड पे करके वापस अंदर चले जाते हैं। थोड़ा ना लग जाए देख लीजिएगा, देखें। तो फिर यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ से लेफ़्ट साइड में हमारे पास लिविंग रूम आ रहा है, फैमिली की सिटिंग स्पेस है। मेरे ख्याल से सीलिंग की हाइट भी थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए थी, काफ़ी नीचे मुझे लग रही है। टू सीलिंग फैंस हैं और अगेन राउंड शेप हमारे पास यहाँ पे स्पेस है और बिल्कुल सिंपल है, तो इसमें कोई चीज़ एक्सप्लेन वाली नहीं। हाँ, स्विचेस वगैरह काफ़ी सारे हैं जो कि एक प्लस पॉइंट है, होने चाहिए। आप वहाँ से आएँ, मैं यहाँ से आता हूँ, ठीक है। दिस इज़ द किचन, ठीक है। काफ़ी ह्यूज किचन है, अच्छी बात है, इतना बड़ा घर हो किचन भी बड़ा होना चाहिए। हमारे पास यहाँ पे ड्यूल डोर फ्रिज है, microwave oven, counter top, stove, hood, wash basin, mixer, high glossy lamination sheet और काफ़ी ज़्यादा क्रॉकरी के लिए आपकी ह्यूज स्टोरेज स्पेस है। डबल कैबिनेट्स होते तो और अच्छी बात थी, नहीं है तब भी कोई इशू नहीं है। आ जाएं यहाँ से और हमारे पास यहाँ पे प्राइम सेकेंडरी किचन भी देखने को मौजूद है और यहाँ से हम लोग आते हैं टुवर्ड्स द डाइनिंग स्पेस। अब आप ज़रा मेन पे जाएं, वहाँ पे सामने जाएं, मैं इनको दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे कन्फ्यूजन हो सकती है। That was the entrance of the house. हम यहाँ से घर में एंटर हुए थे, ठीक है। आ, दो बेडरूम्स हमने वहाँ पे देखे, बैक साइड पे मास्टर बेडरूम देखा, किचन देखा, सेकेंडरी किचन देखा और हम अंदर से होते हुए यहाँ पे आगे डाइनिंग स्पेस में, किचन के साथ बिल्कुल डाइनिंग है, ठीक है। और यहीं से आपका जो है वो ड्राइंग रूम है, यहाँ पे कुछ चारपाइयाँ और कुर्सियाँ वगैरह पड़ी हुई हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे घर में गार्ड वगैरह रहता है। और सामने अगेन ह्यूज आपको लॉन की स्पेस, यहाँ से व्यू बड़ा अच्छा आ रहा है। तो अभी हम लोगों ने कर ली जी इस घर के कहाँ का व्यू, ग्राउंड फ्लोर का। अभी हम यहाँ से चलते हैं बेसमेंट में और फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे इस घर के फर्स्ट फ्लोर पे। तो इस घर की जो आस्किंग प्राइस है दैट इज़ 32 करोड़, पाँच कनाल का फार्म हाउस, बेसमेंट, ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर। आ, कुछ मिर्च मसाला इस घर में ऑब्वियसली कम है, सिंपल रखा गया चीज़ों को, चीज़ें the spice could have been added. नीचे आ जाते हैं हम लोग, तो यहाँ पे हमारे पास एक बड़ा सारा हॉल है। आ, इसको अगर पठान भाई लोग लें तो वो इसको मजलिस बना दें। और वैसे ये हमारे पास यहाँ पे हॉल एक देखने को मिल रहा है, ठीक है। बाहर एक नीचे भी हमारे पास ओपन टू स्काई एरिया, बैठने की जगह। इसकी जगह पे अगर यहाँ पे पूल होता तो मेरे ख्याल से मुझे ज़्यादा खुशी होती, ठीक है। तो यहाँ से आ जाते हैं हम और फिर इसके साथ साथ दो बेड बेडरूम्स हमारे पास बेसमेंट में हैं।
This is the bedroom number one, ठीक है, जिसकी प्रोबेबल लाइट इस वक्त ऑफ है और इसको हम ऑन कर लेते हैं। Bedroom number one with long with the walk in closet और उसके साथ अटैच वॉशरूम है वो दिखा दें। और इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं और हमारे पास यहाँ पे पार्किंग स्पेस है बाहर, जिसकी प्रोबेबली इस वक्त लाइट्स का थोड़ा सा कोई इशू है। और आप सामने से आ जाएं तो अच्छा जी, ऐसा है कि ये आपका ड्राइव वे आ रहा है नीचे, जो कि हम लोगों ने घर के फ्रंट से देखा था, और यही आपकी एक गाड़ी खड़ी हुई है यहाँ पे, दो पार्किंग स्पेस हैं गाड़ियों की। इसके साथ साथ हमारे पास यहाँ पे सीलिंग फ़ैन दो ऑब्वियसली हैं, एक छोटा सा नीचे गार्ड रूम है, ये पाउडर रूम देखने को मिल रहा है। फिर यहाँ पे भी एक आधा वॉशरूम हमारे पास दिया गया। So this is the basement, काफ़ी एक बेसिक लेवल का बेसमेंट आपको देखने को मिल रहा है। सो अभी हम यहाँ से चलते हैं towards the first floor of the house. यहाँ से आ जाते हैं toward the first floor of the house. Basement में जाने का ये रास्ता था, फर्स्ट फ्लोर पे जाने का ये रास्ता है। तो फर्स्ट फ्लोर पे भी हमारे पास बेसमेंट की तरह तीन बेडरूम्स हैं। मैंने आप लोगों को बता दिए, मैं रिपीट भी करता हूँ। पाँच कनाल का फार्म हाउस, बेसमेंट, ग्राउंड और first floor. Gulberg Greens Islamabad में हम लोग खड़े हैं। Thirty two crore is the asking price. एक प्लस पॉइंट है कि ये जगह हाइटेड है और यहाँ से व्यू बड़ा अच्छा है। फर्स्ट फ्लोर का लेआउट प्लान समझाता हूँ। यहाँ पे हमारे पास ड्राइंग रूम स्पेस है, बैक साइड पे थ्री बेडरूम्स हैं और हमारे पास यहाँ पे एक छोटा सा किचन देखने को मिला। तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं इसके tour. Drawing room space with a small kitchenette, क्योंकि सिंगल यूनिट हाउस है, ऑब्वियसली इतना बड़ा घर जो बनाता है वो लोग रेंट आउट नहीं करते। और यहाँ से बाहर टेरेस, और टेरेस का व्यू भी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। हाइटेड है जिसकी वजह से काफ़ी सारे घर नीचे भी नज़र आ रहे हैं। और शाम के टाइम सर्दियाँ हैं, एंड ऑफ अक्टूबर है, खुनकी है, मज़े का मौसम लग रहा है यहाँ पे। नीचे देख लें, एम्बिएंट लाइट्स जो चल रही हैं लॉन के अंदर वो एक अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट कर रही हैं। फिर बाकी यहाँ से हम लोग आ जाते हैं डबल हाइटेड स्पेस और again kitchen, drawing room space, और उसी तरह से डीबीज़ यहाँ पे भी एक्सपोज्ड हैं। और ये वही किचन जो हम लोग देख चुके हैं यहाँ से। अभी हम अगेन क्लॉक वाइज इस घर का जो है वो टूर करते हैं। So this is the bedroom number one of the first floor. बिल्कुल सिंपल है, फर्निश नहीं है जिस तरह ग्राउंड फ्लोर पे था, ठीक है। अंदर वॉक इन क्लोजेट्स वगैरह हैं और इसकी भी probably due to some reasons भी हमने बीच में पॉज दिया था। यहाँ पे हमारे पास वॉक इन क्लोजेट्स की स्पेस है, वॉशरूम का कोई ब्रेकर का इशू है जिसकी वजह से ये इस वक्त विजिट नहीं हो सकेगा। हमारे पास जो ग्राउंड फ्लोर पे वॉशरूम है एग्जैक्ट उसी का रेप्लिका है। फिर हम यहाँ से आ जाते हैं जी, और this was the bedroom number one. Again sitting space, यहाँ पे हमारे पास बाहर काफ़ी ह्यूज स्पेशियस जो है वो टेरेस है। और अगेन बैक साइड पे जो है वो यहाँ से लॉन का व्यू। शाम का टाइम है तो ऑब्वियसली विजिबिलिटी का थोड़ा सा इशू होगा, लेकिन अगेन अच्छी जगह है बैठने के लिए। uh, सर्दियों में धूप वगैरह आप यहाँ पे लगवा सकते हैं। फिर यहाँ से आ जाते हैं जी। So this is the bedroom number two of the फर्स्ट फ्लोर और यहाँ पे भी अटैच वॉशरूम वगैरह हैं। होपफुली यहाँ पे लाइट्स इसकी जो है वो ऑन होंगी वॉक इन क्लोजेट और अगेन बाथरूम के जो ब्रेकर है वो गार्ड ने ऑफ़ किए हुए ड्यू टू सम रीज़न तो हम यहाँ से आ जाते हैं। And will go towards the rest of the house हमारे पास यहाँ पे अगेन एक छोटा सा किचन है। Way towards the roof top of the house इसके साथ हमारे पास लॉन्ड्री स्पेस है, एक वॉशिंग मशीन भी है और एक छोटा सा स्टोर रूम भी है। सो, हम यहाँ से चलते हैं वापस और फ़र्स्ट फ्लोर का ऑलमोस्ट हमारा टूर इस वक्त कंप्लीट हो चुका। दिस वॉज़ द प्लेस हम यहाँ से ऊपर आए थे। एक बेडरूम हमारा प्रॉबेबली इसके बाद यहाँ पे रहता है जो कि विज़िट करना बाकी है। So yes this is the bedroom again double heighted space ये काफ़ी बड़ा स्पेशियस बेडरूम है with the huge terrace terrace में भी हम लोग चलते हैं बाहर और यहाँ पे हमारे पास walk in closet space attach washroom काफ़ी बड़ा और स्पेशियस वॉशरूम है with the bath tub again concealed commode shower concealed और हमारे पास यहाँ पे ड्यूअल वैनिटी देखने को मिल रही है और प्रॉपर यहाँ पे मार्बल का काम हुआ हुआ है। तो ओवरऑल ये वाला वॉशरूम और जो ग्राउंड फ्लोर का मास्टर बेडरूम का वॉशरूम था वो मुझे पसंद आया। सो, करते हैं जी आज का टूर कंक्लूड आप लोगों ने फीडबैक में लाजमी बताना कि घर आप लोगों को कैसा लगा। It was on the simple side मिर्च मसाला कम था uh, जो कि मुझे भी महसूस हुआ लेकिन अगेन ईजी टू मेंटेन घर है। और uh, इसको परचेज़ करने के बाद इसमें काफ़ी सारे चीज़ें एडिशनल पॉइंट्स मेरे ख्याल से स्विमिंग पूल ऐड हो सकता है बैक साइड पे लाइव बारबेक्यू स्पेस बन सकती है uh, इसके अलावा किचन गार्डनिंग की स्पेस बन सकती है रिक्रिएशन रूम बन सकता है नीचे जो बेसमेंट में स्पेस थी वहाँ पे भी आपका जो है वो स्विमिंग पूल आ सकता था बाहर गज़ेबो लगाया जा सकता है इसके अलावा सिटिंग स्पेस आउटडोर फर्नीचर वगैरह ये सारी चीज़ें जो कि जो बंदा परचेज करता है अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसको एडजस्ट करता है। They have just created a basic farm house the one who wants to buy this farm house you can modify according to their own need so आज की वीडियो करते हैं कंक्लूड इसी दुआ के साथ कि पाकिस्तान में रहने वाले तमाम लोगों को अल्लाह पाक उनकी मर्ज़ी का घर और अच्छा नसीब अता फरमाए। This is Asad Ali signing off अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।